राइस्तान में कोंग्रेस पार्टी ने 200 मेंसे 995 सीतो पर कोंग्रेस प्रत्याशियों के सूची जारी कर दी है एक सीट कोंग्रेस ने गिडवंदन में आरेल्ड को दी दी है जैवर जिले की चौमू विदानसभा सीट पर इस बार कॉंग्रेस की दो महिला नेता टिकेट की प्रबलदाविदार थी ये दोनों महिला नेता लगातार पाटी में सक्री रहने के साथ जनता के बीच भी एक्टिव नजर आ रही थी एक महिला नेता राजगराने से तालुक रखती है जबकि दूसरी महिला नेता मून रूप से जुन्जुनू की है लेकिन उनकी कर्मस्थली चौमू है दोनों प्रदीस कौंगरेस में पतादिकारी भी हैं इन दोनों महिलाओं के नाम हैं रुक्षमनी कुमारी और शिखा बराला कौंगरेस पार्टी ने इस बार चौमू सीट से डॉक्टर शिखा बराला को टिकेट दिया है बहुत जादा चर्चाएं थी कि इस सीट से रुक्षमनी कुमारी को टिकेट मिल सकता है लेकिन ऐसार नहीं हुआ टिकेट मिलने के बार डॉक्टर शिखा बराला ने पार्टी के प्रती आभार भी जदाया नमस्कार मैं आपकी डॉक्टर शिखा मिल बराला आपकी आशिरवात वे मेरे प्रती विश्वास को देखते हुए कंग्रस पार्टी में विधान सभा शेत्र चोहूं से पहली बार को ये महीला को पार्टी का अधिक्रत प्रत्याशी बनाया है मैं कल दिनांग 6 नमबर को सुबह साड़े दस बजे आप सभी के साथ के साथ नमानकन ताखिर कर रही हूँ और आप सभी शेत्रवासियों से मेरा निवेतन है खासकर महिलाओं और युवाओं से कि अधिक से अधिक संख्या में पधार कर इस नमानकन रैली को एतिहासिक बनाएं और चौमू में एक नई परिवर्टन लेहर के साक्षी बनें आप सभी का समर्थन वैसे है योग चौमू में कंग्रस पार्टी को मजबूत वैट एक जूट करेगा समय आभाव की वज़े से वैक्तिगत में आप सभी से संपर्थ नहीं कर पाई उसके लिए शमा आप सभी का साथ अपेक्षित है धन्यवाद जय कॉंगरिस विजय कॉंगरिस मुल्रूप से जुनजुनू के रहने वाली डॉक्टर शिखा मील-बराला, चौमू उस्थित बराला होस्पिटल की डॉक्टर है वो पिछले कई सालों से यहां काम करते हुए ज़ंता से जुड़ी रही इसके तहट उनने लोगों के बीच जाकर सम्मान करना शुरू किया था अब तक वो दस हजार से जादा सेवा निवित करमचारी, आशा सहीयोगियो, आंगन बाडी कायरकरताओं और प्रतिवावान जहात्र जहात्राओं का सम्मान कर चुकी है उनके इस अभियान से उनका प्रेज काफी बढ़ा है, उप्रदेश कॉंग्रेस की सजिव हैं और टिकेट की प्रवमुकता वितार भी थी जनता की बीच उनकी लोग प्रीता को देखते हुए कॉंग्रेस नियों ने चोमू सीट से मौका दिया है अब यह देखना दिल्चस बोगा की डॉक्टर शिखा चोमू विधान सभा सीट पर कॉंग्रेस के भरोसे पर कितना खरा उतरती हैं और क्या कॉंग्रेस इस सीट को जीत पाने में कामियाब होती है